अस्सलाम वालेकुम, welcome to universe of Sarkar. कैसे हैं? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। आज हम सीखेंगे layers के बारे में Adobe XD में। कंट्रोल वाई इसकी शॉर्ट की है, आप कंट्रोल वाई प्रेस करेंगे तो ये पैनल यहाँ पे वाज़ेह हो जाएगा। सो, सबसे पहले है हमारे पास आर्ट बोर्ड। अगर यूँ आर्ट बोर्ड को सिलेक्ट करें तो प्रॉपर्टी पैनल के अंदर ये सारे ऑप्शन उजागर हो जाते हैं। आप यहाँ पे डबल क्लिक करके इसे रीनेम कर सकते हैं और इसके अलावा यहाँ पे भी डबल क्लिक करके इसे रीनेम कर सकते हैं। और अगर इस तरह की हल्की सी लाइट बार आ जाए तो कर्सर इस तरह डबल एरो में चेंज हो जाए तो क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो आप गाइडलाइन बना पाएंगे इसके दरमियान। ठीक है जी। और गाइज यहाँ से आर्ट बोर्ड कैसा रखना चाहते हैं वो चेंज कर सकते हैं, पोर्ट्रेट, लैंडस्केप और विथ और हाइट, पोजीशन वगैरह चेंज कर सकते हैं। लेआउट के अंदर आकर रिस्पॉन्सिव साइज जैसे ऑप्शन मिल जाएंगे आपको, ठीक है, जो आप गुज़श्ता वीडियो में सीख चुके हैं। स्क्रॉलिंग है, वर्टिकल रखना चाहते हैं या फिर नन, यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। क्या है स्क्रॉलिंग यहाँ पे देखते हैं। अगर हम इस आर्ट बोर्ड को थोड़ा सा इस तरह बड़ा करते हैं, ठीक है जी, और इस तरह कोई चीज़ यहाँ पे मैं बना लेता हूँ शो करने के लिए या फिर समझाने के लिए। ये इसके अंदर मैंने कलर फिल कर दिया, ठीक है, और वापस इस आर्टबोर्ड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से यहाँ पे मिल जाता है वर्टिकल, क्या है ये, और इसके नीचे मिल जाता है व्यू पॉइंट। अगर मैं आपको इस तरह प्ले करके दिखाऊं तो स्क्रॉल करने पे ये स्क्रॉलिंग करता है, ठीक है जी। सो अगर यहाँ पे मैं नन कर दूं तो अब ये स्क्रॉल नहीं करेगा, ठीक है जी। ये है स्क्रॉलिंग, इसे मैं ऑन करता हूँ। नीचे मिल जाता है व्यू पॉइंट, ठीक है, जो आप चेंज कर सकते हैं। अगर यहाँ पे मैं वापस जो पहले था वही रख दूँ तो आपको वाज़ेह नज़र आएगा। ये जो लाइन है ये है व्यू पॉइंट, आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं और यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है जी। ये है व्यू पॉइंट। आर्टबोर्ड के अंदर कोई कलर लेकर आना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर दें, इसके बाद इसके अंदर कलर लेकर आ सकते हैं। और मज़ीद अगर आप ग्रिल का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसके अंदर दो ऑप्शन हैं, एक है लेआउट और एक है स्क्वायर। लेआउट के अंदर आपको ये इस तरह की लाइनें नज़र आएंगी, ठीक है, जो फिल वक्त बारह हैं, आप चेंज कर सकते हैं, कलर भी चेंज कर सकते हैं, और इनके दरमियान जो गटर है, जो स्पेस है इनके दरमियान, वो यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। कॉलम की विड्थ बढ़ाना चाहते हैं, यानी ये जो कॉलम है यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी विड्थ है, यहाँ से कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। जैसे एक सौ बीस कर देता हूँ मैं, ठीक है जी। और इसके अलावा अगर आप मार्जिन चेंज करना चाहते हैं, ये जो साइड पे दोनों तरफ नज़र आ रहा है ये मार्जिन है, और आप चारों तरफ मार्जिन लेकर आना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर दें और बाद में आप यहाँ पे मार्जिन जो है वो डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, ये देखो ऊपर की तरफ अब मार्जिन आ चुका है। सो यहाँ पे मैं इसे हटा देता हूँ, चेंज करता हूँ, स्क्वायर लेकर आते हैं। स्क्वायर क्या करेगा, इसके दरमियान ये एक ग्रिल ले आएगा स्क्वायर नुमा, और उसका कलर चेंज करना चाहते हैं या फिर स्क्वायर का साइज़ वगैरह वो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सेट डिफ़ॉल्ट और मेक डिफ़ॉल्ट भी आ, बना सकते हैं इसे। सो फिल कलर मैं वापस वाइट कर देता हूँ और यहाँ पे इसे नन कर देते हैं, यानी कोई यूज़ नहीं करूँगा इस ग्रिल वगैरह को। इस लेयर के अंदर आकर ऊपर देखें, ऑल आइटम्स के अंदर आपको इमेज, शेप और टेक्स्ट, आपकी लेयर के अंदर बहुत से इमेजेस हैं, उन्हें ही देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे शो कर सकते हैं उन्हें। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे एक शेप बना लेता हूँ, वाज़ेह करने के लिए इसके अंदर कोई कलर दूंगा। ठीक है, और यहाँ पे टेक्स्ट भी लिख लेते हैं। सो यहाँ पे मैंने टेक्स्ट लिख लिए और एक इमेज यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। ये मैंने इमेज इंपोर्ट कर ली है। सो अगर आप इमेजेस को ही देखना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑल आइटम की बजाय इमेज सेलेक्ट कर लें, सिर्फ इमेज ही शो होंगी। यहाँ से एक्सपोर्ट, लॉक और शो हाइड कर सकते हैं, राइट। और कमांड भी देख रहे हैं आप साथ में। अगर आप शेप्स देखना चाहते हैं लेयर के अंदर तो वो भी देख सकते हैं। और इसके अलावा आप इस लेयर के अंदर आकर जो भी ऑब्जेक्ट यूँ सेलेक्ट करेंगे तो वो यहाँ पे आर्ट बोर्ड पे सिलेक्ट हो जाता है। ठीक है, अगर मैं ऑल आइटम को सिलेक्ट करूँ और मैं टेक्स्ट की सिलेक्शन करना चाहता हूँ तो ये देखें इसी तरह इमेज की। सो गाइस ऑफ कोर्स आप डबल क्लिक करके यहाँ से रीनेम भी कर सकते हैं। एलिप्स लूँगा, ये मैंने यहाँ पे एक एलिप्स लिया और वाज़ेह करने के लिए इसके अंदर कोई कलर फिल कर देता हूँ ये। अब गाइस ये जो शेप है एलिप्स की ऊपर है, आप इसे अरेंज भी कर सकते हैं। आ, इस टूल की मदद से इसके ऊपर मैं यूँ क्लिक करूँगा तो यहाँ से अरेंज कर पाऊँगा और साथ में आप इन कमांड्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे इसे सेंड बैक कर देता हूँ और ये देखें यहाँ पे ये आ चुका है। इसके अलावा आप यहाँ पे भी इसे यूँ अरेंज कर सकते हैं। ठीक है, सो अब दोनों शेप्स को मैं यूँ सेलेक्ट करूँ अगर तो यहाँ पे कर दूँगा इसे ग्रुप।
तो ये जो शेप है ग्रुप बन चुकी हैं। और इस फोल्डर के ऊपर अगर मैं क्लिक करूं तो इसके अंदर आकर इन शेप्स को सिलेक्ट कर सकता हूं, ठीक है। और इसके अलावा अगर मैं इस तरह एक और लाइन ले लूं या कोई शेप बना लूं शिफ्ट की मदद से ये, और वाज़ेह करने के लिए इसका साइज़ थोड़ा बढ़ा देता हूँ, ये हो चुकी है। और अब ये देखें सबसे ऊपर है, ठीक है, और इसे मैं अरेंज करना चाहता हूँ तो मैं इसे क्लिक करके ड्रैग करूँगा तो ये देखिए फोल्डर के नीचे आ चुका है। और अगर मैं इस तरह क्लिक करके ड्रैग करूँ और इस लाइन और इस ग्रुप को सेलेक्ट करके फिर से एक ग्रुप बना लूँ ये, तो देखिए क्या होता है, इस फोल्डर के अंदर एक ग्रुप है और एक लाइन है, यानी ये ग्रुप है और ये सब ग्रुप बन चुका है, ठीक है जी। इस तरह भी आप कर सकते हैं। कंट्रोल जी प्रेस करूँगा, ओके। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो लाइन है इसी का हिस्सा बन जाए, तो क्लिक करके ड्रैग करूँगा, इसके अंदर ले जाऊँगा। अब ये तीनों ऑब्जेक्ट जो हैं ग्रुप हो चुके हैं, एक यानी एक सिंगल ग्रुप बन चुका है। और मज़ीद इस तरह सेलेक्ट भी कर सकता हूँ और इसके बाद इस लाइन को अरेंज भी कर सकता हूँ यहाँ पे भी, और इसके अलावा इसके ऊपर यूँ क्लिक करके भी राइट यूँ अरेंज कर सकता हूँ, ब्रिंग फ्रंट, ठीक है जी। अब इसे मैं यहाँ पे कोलैप्स कर देता हूँ और एक और शेप यहाँ पे बनाता हूँ, जैसे ये है, क्लिक करके मैंने ड्रैग किया, ये बन गई एक शेप, और इसके अंदर कलर फिल कर देता हूँ वाज़ेह करने के लिए, और साथ में एक और शेप बनाऊंगा पॉलीगॉन, ये मैंने शेप बना ली और इसके अंदर भी कलर फिल कर देते हैं। दोनों को सिलेक्ट करूँगा सिलेक्शन टूल की मदद से, और अब बना दूंगा मैं एक कंपोनेंट। तो ये एक कंपोनेंट बन चुका है। अगर इस आइकन के ऊपर यूँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो जो अंदर ऑब्जेक्ट हैं, कोई भी है, टेक्स्ट है, इमेज है या कोई शेप है, वो सिलेक्ट कर सकते हैं, रीनेम भी कर सकते हैं। इसे मैं यूँ छोटा कर देता हूँ। रिस्पॉन्सिव साइज़ को मैंने ऑफ कर दिया था और मज़ीद अल्ट की मदद से इसकी एक और कॉपी करूँगा। अब यहाँ पे फ़र्क देखें, ये मेन कंपोनेंट है जो इस तरह एक ग्रीन जो है स्क्वायर दिखा रहा है, ठीक है, पॉलीगॉन शेप की तरह, और ये जो है एक क्लोन है इसका, ठीक है। यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं नज़र आएगा आपको।
और अगर मैं इसे यूँ सेलेक्ट कर लूँ अंदर वाले को या फिर इसे, और इसका कलर चेंज करूँ कोई भी, तो साथ में इसका कलर भी चेंज हो जाता है, ठीक है। और अगर मैं इसी की एक और कॉपी करूं यहाँ पे और इसको सेलेक्ट करके इसका कलर चेंज कर देता हूँ, जैसे ग्रीन कर लेते हैं, और इसकी बॉर्डर जो है वो बढ़ा देता हूँ, जैसे नाइन है यानी इसका साइज़। तो अब देखें क्या फ़र्क आता है। ये है जी मेन कंपोनेंट और ये है इसका क्लोन और ये ओवरराइड कंपोनेंट है, यानी इसके अंदर आप कुछ भी चेंज करें तो ये ओवरराइड हो जाता है। अब इस मेन कंपोनेंट के अंदर आकर वापस मैं इसका कलर चेंज करूँगा तो इसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये देख सकते हैं। चलिए ये कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे क्लिक कर दिया तो देखें इसका कलर जो है वो चेंज हो चुका है, लेकिन लेकिन इसके अंदर कोई फ़र्क नहीं आया। सो ये ओवरराइड कंपोनेंट है, ये मेन कंपोनेंट और ये क्लोन। यहाँ से भी आप वाज़ेह फ़र्क देख सकते हैं इन स्क्वायर की मदद से, ठीक है। ये लाइट है और ये ग्रे लाइट और ये इसके अंदर आ, एक छोटा सा डॉट बना हुआ है जो कि वाज़ेह करता है कि ये एक ओवरराइड कंपोनेंट है। ऑफ कोर्स यहाँ से इसे रीनेम भी कर सकते हैं, इसके अंदर जो ऑब्जेक्ट हैं उनको भी रीनेम कर सकते हैं। तो गाइस ये थी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने सीखा लेयर के बारे में और नेक्स्ट हम सीखेंगे लाइब्रेरी के बारे में, यानी कैसे हम एसेट इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और इसकी शॉर्ट की भी आप साथ में देख रहे हैं लेयर की, ठीक है, कंट्रोल वाई है। याद रखें कि अगर आप कोई भी शेप या ग्रुप या फिर इमेज या टेक्स्ट वगैरह लेकर आएंगे तो प्रॉपर्टी पैनल के अंदर उसी के हवाले से ऑप्शन शो हो जाते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक करके, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके मुझे सपोर्ट करें। Thank you for watching.